दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी राजस्थान की फेमस बेसन वाली भरवा मिर्च की सब्ज़ी। ये रेसिपी देखोगे तो तुरंत बनाना चाहोगे, इतना टेस्टी होता है और इसका मसाला थोड़ा स्पाइसी और डिलीशियस भी होता है। इसके लिए मैं इस टाइप का मोटे वाला, लंबा वाला हरीमिर्च ले लिए हूँ। इसको बीज बराबर काट देंगे। इसमें ज़्यादा बीज नहीं रहता है, ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। इसी तरह सारे मिर्च को मैं काट लूँगी और इसको साइड में रख के इसका फिलिंग में बना लूँगी। इसके लिए कढ़ाई में थोड़ा तेल लिए ली हूँ, इसमें थोड़ा पाँच फोड़न दे दिए हूँ। इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा हींग दे दूँगी, हींग को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं आधा कप जितना बेसन ले ली हूँ। बेसन को तेल के संग अच्छे से फ्राई करना है, अच्छा से भूनना है दोस्तों, एकदम भी गुठली ना रहे, इसी कंसिस्टेंसी के हमें बेसन को भून लेना है। देखो कितना सुंदर बेसन हमारा भून गया है। अभी इसको एक कटोरी में मैं ले लिए हूँ। इसमें थोड़ा सूखा मसाला दे देंगे। पहले दे देंगे हल्दी, नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा Kashmiri red chilli powder colour के लिए, और थोड़ा सा चाट मसाला। चाट मसाला ना रहे तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। और थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे और खटास फ्लेवर के लिए आधा नींबू का रस निचोड़ के दे देंगे। सबको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखो कितना सुंदर हो गया है। अभी बाइंडिंग के लिए मैं थोड़ा सा सरसों का तेल और थोड़ा सा पानी दे दूँगी। फिर से सबको अच्छे से मिला लेंगे। स्टफिंग हमारा रेडी हो गया है। अभी मैं मिर्ची के अंदर सबको भर लूँगी। एकदम दबा दबा के पूरा मिर्ची को स्टफिंग से भर देना है दोस्तों। देखो कितना सुंदर दिखने में भी लग रहा है। इसी तरह मैं सारे मिर्ची को स्टफिंग में भर देंगे। ये रेसिपी खाने में बहुत डिलीशियस है। देखो मेरा कितना सुंदर एक मिर्ची भर गया। मैं सारे मिर्ची को ऐसी तरह भर लेंगे और फिर इसको तलने के लिए रख देंगे। अभी यहाँ पे मेरा थोड़ा सा मसाला मैं बचा के रखी हूँ, इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी, आप देखते रहना। मैं तेल दे दी हूँ कढ़ाई में, फिर एक एक करके सारे मिर्ची को डाल दूँगी। यहाँ पे सारे मिर्ची को एक ही संग डालना है दोस्तों, एक ही संग तलना है, अलग-अलग नहीं तलना है। अभी थोड़ा एक साइड हो जाने के बाद इसको पलट देंगे और जो मसाला बचा के रखे थे वो भी इसके अंदर डाल देंगे, फिर से मिक्स कर लेंगे। अभी थोड़ा सा एक चम्मच जितना पानी दे के इसको ढक देंगे। थोड़ा सा मिर्ची हमारा स्मूथ हो जाए, नरम हो जाए, उसके बाद एक मिनट के बाद मैं कवर खोल के चेक कर लूँगी कितना हुआ है हमारा मिर्ची। देखो कितना सुंदर पक गया है, दिखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। दोस्तों आज का रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। फिर मिलेंगे।